हेलो गाइस, मैं आपका भाई दोस्त educator of economics love kaushik स्वागत करता हूं आपका कौटिल्य बैच में। क्या हालचाल मेरे बच्चों, जल्दी से लाइव चैट कमेंट सेक्शन में अपनी अटेंडेंस लगा दो। लव सर की क्लास में अटेंडेंस कैसे लगती है आपको लिखना पड़ता है जय हिंद जय कॉमर्स, जय हिंद जय commerce. Very good evening everyone, क्या हालचाल? उम्मीद करता हूं सारे बच्चे एकदम रापचिक बढ़िया, ओहो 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 बढ़िया तरीके से पढ़ाई को चालू रख रहे होंगे, एकदम जबरदस्त घबराहट फुल पावर और एनर्जी के साथ क्लास के अंदर आए होंगे, क्योंकि अब आने वाला है सुपर डुपर फास्ट मजा, क्योंकि हमारे कोर्स धीरे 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 आगे बढ़ रहा है। ठीक है दोस्तों, मैं आपको चैप्टर करा रहा हूं प्यार से, प्यार से, दुलार से। चैप्टर का नाम है Indian economy during 1950 to 1990। दोस्तों इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट वाली बुक से ये चैप्टर नंबर 2 है, ध्यान रखना, और इसका ये लेक्चर नंबर 2 है। आपको मुद्दे की बात बताता हूं, इस चैप्टर का ओवरऑल कंटेंट, अगर आपको चैप्टर समझ नहीं आ रहा और आपके दिमाग में बस नहीं रहा, तो आपको एक बात ख्याल रखनी है कि मुझे अगर ये चैप्टर पढ़ना है, चैप्टर नंबर 2, तो इस चैप्टर के अंदर 4 आइटम गिवन है। एक प्लानिंग कमीशन, दूसरा एग्रीकल्चर पॉलिसी, तीसरा इंडस्ट्रियल पॉलिसी, चौथा फॉरेन ट्रेड पॉलिसी। पिछली क्लास में मैं आपको प्लानिंग कमीशन और एग्रीकल्चर पॉलिसी के बारे में बता चुका हूं। आज की क्लास में मुझे आपको इंडस्ट्रियल पॉलिसी और फॉरेन ट्रेड पॉलिसी के बारे में बताना है। तो today's topic industrial policy, foreign trade policy और कुछ क्वेश्चन आंसर, जिसको करके आपके मन में आएगा एक बढ़िया लेवल का कॉन्फिडेंस। तो उस तरीके से स्टार्ट करेंगे। देखो दोस्तों, चैप्टर की रूपरेखा में एक पॉइंट आपको बताता हूं। जब हमारा देश आजाद हुआ, हमारे देश की आजादी के बाद हमने कौन-कौन सी पॉलिसीज बना के अपने देश को डेवलप किया, वो सब इस चैप्टर में पढ़ना है। और मैं आपको बताऊंगा हमने कौन-कौन सी इंडस्ट्रियल पॉलिसी बनाई। इंडस्ट्री का मतलब factory, manufacturing unit, production unit से रिलेटेड कौन-कौन सी पॉलिसी बनाई। तो देखो मुद्दे की बात देखो जी, आपको सबसे इंपॉर्टेंट भाव बताता हूं। हमारे देश में पहले पहले इंडस्ट्रियल पॉलिसी बनाई गई जिसका नाम था इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन। कौन से ईयर में बनाई गई? ये बनाई गई 1948 में। इसको बोलते हैं आईपीआर 1948। देश आजाद होते ही इंडस्ट्रियल पॉलिसी बनाई थी। इस इंडस्ट्रियल पॉलिसी के अंदर क्या कंटेंट है वो आपको नहीं पढ़ना, आपको सिर्फ इतना पढ़ना है कि सबसे पहली इंडस्ट्रियल पॉलिसी जो बनाई थी उसका नाम था इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन 1948। कुछ तो होता होगा इंडस्ट्रियल पॉलिसी में भैया, बनती है कुछ बात तो होती होगी। जी हाँ, बात होती है। तो आपको बात पढ़नी है ये वाली इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन 1956 की बात, यानी इसको बोलते हैं शॉर्ट में आईपीआर 1956। आई का मतलब इंडस्ट्रियल, पी का मतलब पॉलिसी, आर का मतलब रेजोल्यूशन। दोस्तों 48 में पहले पॉलिसी बनाई हमारे देश ने, फिर उसको अपडेट किया 1956 में। तो 1956 वाली पॉलिसी आपको डिटेल में पढ़नी है। हुआ क्या था, हुआ क्या था, बहुत बड़ी बात बताऊंगा। देखो, देश आजाद हुआ 1947 में। उस टाइम पर यह बहुत मुश्किल हो रहा था कि देश को डेवलप कैसे करें। देश के अंदर गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन करना है फैक्ट्री में, प्रोडक्शन यूनिट के अंदर कौन क्या बनाएगा, बहुत सारी प्रॉब्लम आ रही थी। तो हमारे देश की सरकार ने सोचा कि कुछ ऐसी चीजें हैं जो सिर्फ सरकार को ही बनानी चाहिए, अगर कोई प्राइवेट सेक्टर का बंदा उसको बनाएगा तो देश के लिए खतरा भी हो सकता है और शायद प्राइवेट सेक्टर का बंदा उसको अच्छे से ना बना पाए। ठीक है, तो ज्यादातर इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें सरकार ने खुद अपने हिस्से में रखी। तो 1956 की इंडस्ट्रियल पॉलिसी ये बोलती है कि देश के अंदर जितनी भी इंडस्ट्रीज हैं, सरकार ने सारी इंडस्ट्रीज को तीन कैटेगरी में डिवाइड कर दिया। कैटेगरी ए में वो सारे काम धंधे आएंगे जिनको सिर्फ सरकार कर सकती है, यानी पब्लिक सेक्टर कर सकता है। कैटेगरी टू यानी कैटेगरी बी में वो सारे काम धंधे आएंगे जिनको भी सरकार कर सकती है, अगर सरकार के बस की नहीं हुआ तो प्राइवेट सेक्टर को करना अलाउड है। और कैटेगरी सी में वो सारे काम धंधे आएंगे जो प्राइवेट सेक्टर के लिए अलाउड है, भाई तू कर ले, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर से सुनना मेरी बात को, आईपीआर 1956 की पॉलिसी बोलती है देश के अंदर सारे काम धंधों को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया जाएगा। कैटेगरी ए में वो गुड्स आएंगी जिनकी प्रोडक्शन या मैन्युफैक्चरिंग सिर्फ गवर्नमेंट करेगी, यानी पब्लिक सेक्टर करेगी। कैटेगरी बी में वो गुड्स आएंगी जिनका प्रोडक्शन गवर्नमेंट करेगी, लेकिन गवर्नमेंट के बस की नहीं हुआ तो प्राइवेट सेक्टर कर लेगा। मतलब ये क्या, कैटेगरी बी में बोलते हैं कि main role government sector play करेगा और दूसरा secondary role private sector play करेगा। बहुत इंपॉर्टेंट बात बताई है, जो सीरियस लेवल पे बच्चे पढ़ना चाह रहे हैं ना, उनके लिए ये क्लास काम की है। ठीक है सचिन भाई, ऐसा नहीं है, भारत उस्ताद या बोल रहे हैं, कह रहे रिकॉर्डेड <laughs> लाइव चल रहा है मीटर यार खींच के, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है जी, फिर आगे बढ़ जाओ। कैटेगरी सी में वो सारी गुड्स आएंगी जिसको कोई भी बना सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। ठीक है जी उस्ताद, मजा आ गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। वेरी गुड इवनिंग एवरीवन, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ठीक है, तो चलो जी, मैंने क्या बोला, पेन का कलर क्या रखूं, व्हाइट रख लेते हैं। इस पॉलिसी के हिसाब से यह बोला गया देश के अंदर सारे काम धंधे को तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया जाएगा। कौन कौन सी? ए, बी, सी, तीन कैटेगरी में। और ए कैटेगरी में 17 काम धंधे हैं, जैसे कि हवाई जहाज उड़ाने का काम धंधा हो गया। अब तुम्हें बताऊं, हमारे देश में सबसे पहले एयरलाइन, एयर इंडस्ट्री में कदम रखा था टाटा ने। हमारी पहली एयरलाइन का नाम था टाटा एयरलाइन, 1932 में एयरलाइन बनी थी वो। अब देश आजाद होते ही 1948 में हमारे देश की सरकार ने इस एयरलाइन को अपने कब्जे में कर लिया और नाम रख दिया एयर इंडिया। और देख रहे हो आज फिर से वो टाटा के हाथ में है। खैर वो बात दूसरी है, कोई दिक्कत नहीं। तो <clears throat> कैटेगरी ए में 17 काम धंधे सरकार ने रखे, जैसे कि एयरलाइन हो गया, इलेक्ट्रिसिटी हो गया, हजार्डियस केमिकल हो गया, या फिर एटॉमिक पावर हो गया, रेलवे हो गया, बहुत मेन मेन काम धंधे जो एक देश की ग्रोथ के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्रिटिकल है। सरकार कह रही है ये सब हम करेंगे, कोई दूसरा नहीं कर सकता। तो इसके ऊपर तो गवर्नमेंट ही कूद पड़ी है। क्या लिखते हैं जब गवर्नमेंट करती है तो गवर्नमेंट यानी पब्लिक सेक्टर, पब्लिक सेक्टर करेगा। फिर कैटेगरी बी में 8 काम धंधे डाले सरकार ने। ये लोहा, इस्पात, कॉटन, टेक्सटाइल, मोटे मोटे इंडस्ट्री वाली चीज थी। सरकार ने बोला ये भी हम करेंगे, हमसे ना हुआ तो प्राइवेट सेक्टर कर सकता है। प्राइवेट सेक्टर यहां पर गवर्नमेंट को सप्लीमेंट करेगा, यानी मेन काम सरकार करेगी, ये नहीं हुआ तो प्राइवेट सेक्टर आ जाएगा। ठीक है, यहां पर यह बात होगी। ठीक है, भारत गुप्ता इंडस्ट्रियल पॉलिसी का मीनिंग मैंने बताया ही नहीं, ये इंडस्ट्रियल पॉलिसी चल रही है अभी। ठीक है, ओके, हाँ, माइनिंग, फर्टिलाइजर सब कैटेगरी बी में आएगा। अब इसके अलावा जो भी बच गया, 17 और 8 25, 25 के अलावा जो जो बच गया, दूध, ब्रेड, आमलेट, चीनी, चावल, छोटी मोटी चीजें, वो सब कैटेगरी सी में आएगी। यहां पर अदर जितनी भी चीजें बच गई वो सब आ जाएगी। ये सब प्राइवेट सेक्टर कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। देखो जी दोस्तों, सबसे पहले मेरी बात समझो, इंडस्ट्रियल पॉलिसी होती क्या है? सरकार ऐसी पॉलिसी बनाती है जिसमें यह लिखा होता है कि कौन कौन किस किस काम धंधे को कर सकता है, उस पॉलिसी को बोलते हैं इंडस्ट्रियल पॉलिसी। हमारे देश में सबसे पहले इंडस्ट्रियल पॉलिसी 1948 में बनी। इस पॉलिसी में हमारे देश के काम धंधों को 4 पार्ट में डिवाइड किया था, फोर फोल्ड क्लासिफिकेशन बोलते हैं। ठीक है, ये तुम्हें पढ़ना नहीं है। फिर इसको अपडेट किया गया 1956 में। यहां पर हमारे देश में काम धंधों को 3 पार्ट में डिवाइड कर दिया। 3 पार्ट में डिवाइड करने को हम बोलते हैं थ्री फोल्ड क्लासिफिकेशन।
क्लासिफिकेशन तीन पार्ट में, ठीक है जी। इंडस्ट्री तीन पार्ट में होगी। और बड़ी से बड़ी बात ये ले लो, सरकार ने बोला 1956 में कि चाहे प्राइवेट सेक्टर ये सारे काम कर सकता हो सी कैटेगरी वाले, लेकिन प्राइवेट सेक्टर कोई भी काम करेगा उसको हर एक काम के लिए सरकार से परमिशन लेनी पड़ेगी। जब सरकार से आप परमिशन लेते हो ना, तो उसको बोलते हैं कि आप सरकार से लाइसेंस मांग रहे हो, ठीक है। भारत गुप्ता इंडस्ट्रियल पॉलिसी का नाम रखा है आईपीआर, शॉर्ट फॉर्म, राइट, ठीक है, कोई नहीं पायल। तो अब कोई बोले भैया इंडस्ट्रियल पॉलिसी 1956 को एक्सप्लेन करो, इसकी क्या फीचर्स है, हम बोलेंगे इस पॉलिसी के हिसाब से हमारे देश की सारी इंडस्ट्रीज को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया। दूसरी बात, कोई भी कुछ भी काम धंधा खोलेगा प्राइवेट सेक्टर का बंदा तो उसको सरकार से लाइसेंस लेना कंपलसरी कर दिया गया, मैंडेटरी कर दिया गया, ये इंडस्ट्रियल लाइसेंसिंग कंपलसरी कर दी यहां पर, ठीक है। कोई बोल रहा है <clears throat> अच्छा बी कैटेगरी में आठ नहीं है, सॉरी बी कैटेगरी में यार बारह है, बारह है, बारह है, ठीक है, बारह इंडस्ट्रीज थी यहां पर, आठ नहीं थी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। इसके अंदर छोटी मोटी माइनिंग, छोटी मोटी नहीं मोटी मोटी पैसा कमाने वाली इंडस्ट्रीज थी, कोई दिक्कत नहीं जी, ये कर दिया। अब दोस्तों सरकार ने एक मेन पॉइंट देश के सामने रखा, देश को बताया 1956 में भाई इंडिया के अंदर अभी भी ज्यादातर इलाका गांव वाला है, रूरल एरिया है भाई, विलेज इकोनॉमी है। तो अगर कोई बंदा विलेज में गांव के अंदर अपना काम धंधा खोलेगा, अपनी फैक्ट्री डालेगा प्राइवेट सेक्टर का बंदा, तो सरकार उसको पैसों में हेल्प करेगी, सरकार उसको टैक्स में छूट देगी, सरकार उसको सब्सिडीज भी दे सकती है, समझ रहे हो। तो जो बंदा अपना काम धंधा गांव देहात में खोलेगा उस बंदे को टैक्स कंसेशन मिलेगी, सब्सिडीज मिलेगी। और सरकार एक बात और बोल रही थी, चलो ठीक है कोई बात नहीं, गांव देहात में तो तुम कुछ भी खोलो तुम्हें फायदा होगा, अगर तुम छोटी छोटी इंडस्ट्री खोलोगे ना, छोटी छोटी इंडस्ट्री को क्या बोलते हैं बाबू, छोटी छोटी इंडस्ट्री को बोलते हैं स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज। तो जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री खोलेगा इसका मतलब यह है कि वो हर घर में से किसी किसी बंदे को नौकरी दे रहा है, छोटा मोटा काम है, गली मोहल्ले में खुल रहा है, तो उसको भी सरकार टैक्स में छूट देगी, ठीक है। तो ओवरऑल 1956 की आईपीआर पॉलिसी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में आपको चार पॉइंट कम से कम पता है। पहला पॉइंट, इंडस्ट्रीज को तीन पार्ट में क्लासिफाई किया। दूसरा पॉइंट, कोई भी काम धंधा खोलो लाइसेंस लेना ही पड़ेगा। तीसरा पॉइंट, जो गांव के अंदर काम धंधा खोलेगा उसको टैक्स में छूट मिलेगी। चौथा पॉइंट, जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री खोलेगा, कहीं भी खोले चाहे शहर में भी खोले, उसको भी टैक्स में छूट मिलेगी। तो तुम्हारे सामने बढ़िया तरीके से ध्यान रखना। लिखा है according to IPR 1956 industries were classified into the following three categories. तीन कैटेगरी में डिवाइड कर दिया इंडस्ट्रीज को। कैटेगरी वन में 17 इंडस्ट्रीज वर लिस्टेड। लिस्टेड का मतलब उस लिस्ट में 17 इंडस्ट्रीज थी रजिस्टर्ड। कौन कौन सी थी वो बताऊंगा। And all were established and owned exclusively by the public sector. Public sector का मतलब गवर्नमेंट, एक्सक्लूसिवली सरकार के द्वारा ही ये मालिकाना हक रखा, रखा जाता था, यानी सरकार ही इसका मालिक हो सकता है और कोई नहीं। जैसे कि एविएशन, एविएशन का मतलब हवाई जहाज की इंडस्ट्री, बिजली की, एटॉमिक एनर्जी, और ये सारे नाम याद होना तुम्हें जरूरी भी नहीं है, दो तीन नाम हो गए कहानी खत्म। कैटेगरी बी में 12 इंडस्ट्रीज थी, इसमें लाइन लिखी हुई है 12 industries were listed in this category for which the public sector will perform the main role. 12 industry थी जिसके लिए पब्लिक सेक्टर यानी सरकारी सेक्टर मेन रोल प्ले करेगा, सरकार ही इसको शुरू करेगी। While the private sector will play the secondary role. यहां पर private sector secondary role play करेगा, इसका मतलब ये सरकार से नहीं हुआ तो प्राइवेट सेक्टर बीच में आ सकता है। मुस्कान चैप्टर नंबर 2 है, जिन पे टीआर जैन की बुक है उनके लिए चैप्टर नंबर 3 है, एनसीईआरटी के हिसाब से चैप्टर नंबर 2 चल रहा है, ठीक है जी, okay. It means the private sector supplement the public sector, यानी प्राइवेट सेक्टर पब्लिक सेक्टर का सप्लीमेंट करेगा ऐसी इंडस्ट्री जो कॉटन, टेक्सटाइल, जूट या एल्यूमिनियम इंडस्ट्री की होगी, बड़े बड़े मेटल की इंडस्ट्री होगी, ठीक है। और थर्ड कैटेगरी में जो बातें ए और बी कैटेगरी में इंक्लूड नहीं है वो सारी बातें थर्ड कैटेगरी में है, सारी गुड्स। तो जो बच गया ब्रेड बटर ऑमलेट वो प्राइवेट सेक्टर कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। ये पहली फीचर है दोस्तों, आईपीआर 1956 की पहली फीचर है। पहली फीचर में तीन पॉइंट है, ये अकेली फीचर तीन नंबर में पेपर में आ जाती है एक्सप्लेन करने के लिए। नहीं नितिन यादव जी है भाई, है अनुकृति पटेल है, यूनिट वन के अंदर है, ठीक है, ओके जी। दूसरी फीचर क्या है, दूसरा पॉइंट है प्राइवेट सेक्टर इंडस्ट्रीज तभी स्टैब्लिश हो सकती है जब वो लाइसेंस ले लेगी, किससे, सरकार से, ठीक है जी। तीसरी फीचर है कि टैक्स में रिबेट दिया जाएगा। रिबेट का मतलब होता है छूट, टैक्स में छूट दी जाएगी और दूसरी छूट कंसेशन भी दी जाएगी, टैक्स के अलावा जो और सरकार हेल्प कर सकती होगी वो देखा जाएगा, प्राइवेट सेक्टर को दिया जाएगा। क्यों, क्यों दिया जाएगा? उन लोगों को दिया जाएगा whose industries was established in the backward region, जिनकी इंडस्ट्री पिछड़े इलाकों में, गांव देहात में है, उन सबको ये बेनिफिट मिलेंगे, ठीक है। सचिन चैप्टर थ्री के बाद भाई हरदेश जी पूछ रहे हैं कि लाइसेंस क्यों लेना पड़ेगा गवर्नमेंट से। भाई सरकार का राज है, सरकार बोल रही है तुम काम धंधा खोलना चाहते हो तो लाइसेंस लेना पड़ेगा, तो लेना पड़ेगा। अगर तुमने बिना लाइसेंस लिए हुए काम धंधा खोल दिया तो सरकार उसको बंद करा देगी, तुम्हें सजा भी दे सकती है।
मुस्कान एनसीईआरटी में यूनिट वन है ये, चैप्टर नंबर वन के बाद ये दिया हुआ है सारा, आप मेरी बात सुनते रहो बस, ठीक है, कोई बात नहीं। फिर लिखा है more importance was given to the development of small scale industries. Small scale industry मतलब एसएसआई, इसकी डेवलपमेंट पे ज्यादा फोकस किया। जो भी ये काम धंधा खोलेगा उसको सब्सिडीज और टैक्स में कंसेशन मिलेगी ही मिलेगी। दोस्तों एनसीईआरटी में एक वर्ड यूज किया हुआ है, टैक्स कंसेशन और सब्सिडीज को बोलते हैं इंडस्ट्रीज को दिए जाने वाले सॉप्स, इंडस्ट्रियल सॉप्स। इंडस्ट्रियल शॉप्स कोई टीचर इस पे इतना फोकस करता नहीं है, कोई पूछ ले इंडस्ट्रियल शॉप्स क्या होते हैं, तो इंडस्ट्रियल शॉप्स इंडस्ट्री को खोलने के लिए दी जाने वाली छूट होती है। <clears throat> टी आर जैन की बुक में चैप्टर नंबर थ्री है ये, संदीप गर्ग की बुक में चैप्टर नंबर टू है। आईपीआर का फुल फॉर्म बिल्कुल सही लिखा है नूर, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। मुस्कान यादव, अनुज मीना, दिव्यांशु, विकास, बहुत बढ़िया। भरत भाई थैंक यू सो मच, इतना प्यार दे रहे हो यार, इतना प्यार करते हो, thank you, thank you so much. बस प्यार तुम्हारा चाहिए, तुम्हारे प्यार से मेरे अंदर कॉन्फिडेंस आता है। तुम्हें एक छोटी सी बात बताना चाहूंगा, एक स्वाद चाय कितने की मिलती होगी यार? चाय मार्केट में दस रुपए की मिलती है, बीस की, तीस की, पैंतीस की, स्वाद चाय पचास तक की मिलती होगी। और वही चाय तुम फाइव स्टार होटल में जाके देखो, चार सौ रुपए की, पांच सौ रुपए की। डिफरेंस किस चीज का है भाई? सारा मामला प्रेजेंटेशन का है, समझ रहे हो? अपनी जिंदगी को कुछ इस हिसाब से जियो कि तुम जो सोचते हो ना वो दूसरों के सामने बोल के बता सको, ठीक है। हाँ नियति, फोर्थ पॉइंट रिपीट कर रहा हूं। चौथे पॉइंट में लिखा है जिस जिस बंदे ने एसएसआई खोल ली है उसको भी ये छूट मिलेगी जो इनको मिल रही थी ऊपर वालों को, गांव में खोलने वालों को। एसएसआई तो तुम शहर में भी खोल सकते हो। आ, दिव्यांशु जी ऐप पे चलता है जी वो, ठीक है जी। अब तुम्हें एक बात बताता हूं, ये तो उन्नीस सौ छप्पन की पॉलिसी है, लेकिन स्मॉल स्केल इंडस्ट्री से रिलेटेड हमारे एक इकोनॉमिस्ट थे कार्वे जी, इनके नेतृत्व में, मतलब इनकी लीडरशिप में नाइनटीन फिफ्टी फाइव में एक मीटिंग हुई। उस मीटिंग को बोलते हैं कार्वे कमेटी। कार्वे कमेटी हुई, उन्होंने उन्नीस सौ पचपन में डिसाइड किया कि देश के अंदर स्मॉल स्केल इंडस्ट्री और विलेज में जो जो काम धंधे हैं उनको डेवलप किया जाना चाहिए। बस इतनी सी लाइन लिखी हुई है एनसीईआरटी में। बहुत बार पेपर में एक नंबर का क्वेश्चन आता है कि कार्वे कमेटी कब एस्टैब्लिश हुई थी? नाइनटीन फिफ्टी फाइव में। कार्वे कमेटी का मेन मोटिव क्या था? स्मॉल स्केल इंडस्ट्री और विलेज में जो जो काम धंधे होते हैं उसको डेवलप करना इसका मेन मोटिव था, ठीक है जी। चलो जी, ये क्वेश्चन आता है। और आगे जो इस चैप्टर में दिया गया टॉपिक है वो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री का ही है, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री का ही है। आजादी के टाइम पे स्मॉल स्केल इंडस्ट्री उसको बोलते थे जिसके अंदर पांच लाख से कम पैसा लगाओ। आजादी के टाइम पे उसको बोलते थे। फिर आज के टाइम में स्मॉल स्केल इंडस्ट्री उसको बोलते हैं जिसके अंदर 10 करोड़ की इन्वेस्टमेंट हो। देखो 5 लाख से 10 करोड़ पे पहुंच गए, मतलब तुम्हारे फैक्ट्री के अंदर 10 करोड़ या उससे कम पैसा लगा हुआ है तो तुम स्मॉल स्केल इंडस्ट्री में आते हो, समझ रहे हो। आजादी के टाइम पे 5 लाख था, ठीक है। 10 करोड़ हो या तुम टर्नओवर, टर्नओवर का मतलब होता है एक साल में माल कितने रुपए का बेचा है, तो उसको बोलते हैं टर्नओवर। तो तुम्हारी टर्नओवर 50 करोड़ भी है ना, तो भी तुम स्मॉल स्केल इंडस्ट्री में हो। तो यार स्मॉल स्केल इंडस्ट्री का मतलब क्या हुआ? अगर मेरे बिजनेस में 10 करोड़ से कम लगा हुआ है तो मैं स्मॉल स्केल इंडस्ट्री में हूं, या फिर मेरी सेल 50 करोड़ से कम है एक साल के अंदर तो भी मैं स्मॉल स्केल इंडस्ट्री में हूं। अगर बंदा बोल रहा है सर मेरा 5 करोड़ बिजनेस में पैसा लगा हुआ है लेकिन मेरी सेल 50 करोड़ से ज्यादा है, तो आप क्रॉस कर गए ना लिमिट, दोनों में से कोई भी क्रॉस कर गए तो आप स्मॉल स्केल इंडस्ट्री में नहीं हो, आप बड़ी में आ गए। यार ये सिस्टम ही खत्म हो गया आज के टाइम में, बताऊंगा कैसे खत्म हुआ। आज के टाइम में स्मॉल स्केल इंडस्ट्री का सिस्टम ही नहीं होता, ठीक है। तो role of small scale industry in achieving the goal of planning was underlined by the Karve committee. Small scale industry का रोल कार्वे कमेटी के द्वारा अंडरलाइन हुआ। रोहित परियार गुड इवनिंग भाई, लेट आयो, ठीक है। जानवी, हाँ, जिसको हम बोलते हैं village and small scale industry committee भी, ये पेपर में आ जाता है 1955 ईयर, ध्यान रखना। आज के बारे में तुम्हें बताता हूं लेटेस्ट जमाने के हिसाब से कुछ important point small scale industries के बारे में। दोस्तों ये हमारे देश के अंदर एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने में बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा काम आती है। छोटी छोटी इंडस्ट्रियाज, मतलब मैं बताऊं आपको, आप देखते हो ना आपके घर के 5 10 20 किलोमीटर की दूरी पे इंडस्ट्रियल एरिया होते हैं, बहुत सारे इंडस्ट्रियल एरिया होते हैं, है ना, अंकित यदुवंशी होते हैं। तो वहां पर बहुत सारे लोगों को नौकरी मिल रही होती है, तो बस एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के काम आता है, लोगों को नौकरी मिलती है। लेकिन दोस्तों need to protection from big firms, अभी इन छोटी छोटी इंडस्ट्रीज को बड़ी बड़ी फर्म से बचाने की जरूरत है। कैसे जरूरत है? उड़ा देती है वो। कैसे उड़ा देती है? छोटी छोटी फर्म, छोटी छोटी इंडस्ट्रीज कंपटीशन नहीं कर पाती बड़ी बड़ी टाटा, रिलायंस, बाटा से। तो सरकार जानबूझकर इनकी हेल्प करती है, पैसों की थोड़ी बहुत छूट देती है। सरकार क्यों करती है? इसलिए भाई क्योंकि इनके पास भी लोग काम करते हैं, काम धंधा बना रहे हैं, ठीक है। भारत गुप्ता कार्वे कमेटी का सिर्फ एक ही पॉइंट करना है। कार्वे कमेटी वो कमेटी है जो 1955 में स्टैब्लिश हुई, इससे रिलेटेड एसएसआई और विलेज इंडस्ट्री से रिलेटेड, दैट्स इट, खत्म कहानी, ठीक है जी। अब नया फंडा चल पड़ा है एमएसएमई का। एमएसएमई क्या होता है? Micro small and medium enterprise.
एंटरप्राइज। ये देखो जी, एम एस एम ई, ये है एमएसएमई। हमारे देश में माइ-, अ, micro small medium enterprise act आया 2006 में, इसको टाइम टू टाइम अपडेट भी किया गया, लेकिन इसको डेप्थ में नहीं पढ़ना है। मैं आपको बता रहा हूं कि अब स्मॉल स्केल इंडस्ट्री नहीं होती, अब एक माइक्रो होती है, माइक्रो से बड़ी स्मॉल होती है, स्मॉल से बड़ी मीडियम होती है, और जो इनसे बड़ी होगी वो लार्ज होगी। ये सिस्टम ही खत्म हो गया। पहले के जमाने की बात होती थी small scale industry. Small scale industry में प्रॉब्लम भी बहुत सारी होती है कि पुरानी टेक्नोलॉजी यूज करते हैं, ठीक है, और डर रहता है हमेशा कि बड़ी इंडस्ट्री उनको बीट ना कर दे, ये सारी चीज़ें बस। लेकिन जितना मैंने कराया है आपके एग्जाम में उतना ही आपको ध्यान रखना है। और फिर इंडस्ट्रियल पॉलिसी के मामले में हम अपना टॉपिक ओवरऑल खत्म कर चुके हैं। बस एक क्वेश्चन तुम्हारे पेपर में एनसीईआरटी में दिया जाता है जो बच्चे को परेशान करता है। क्वेश्चन है कि बताओ हमारे देश की इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट में सरकार का रोल क्या था? Role of public sector, public sector मतलब सरकार। हमारे देश की इंडस्ट्री, पूरे देश की डेवलपमेंट में नहीं, सिर्फ इंडस्ट्री को ग्रो करने में सरकार का रोल क्या था। उस्ताद मुद्दे की बात सुनना, जब देश आजाद हुआ ना तो सरकार को विश्वास नहीं था कि कोई प्राइवेट सेक्टर का बंदा भी देश की तरक्की के लिए सोच सकता है। तो सरकार को लगता था ज्यादातर काम धंधे सरकार के द्वारा ही किए जाने चाहिए, तो इसलिए गवर्नमेंट ने जो इंडस्ट्रियल पॉलिसी बनाई थी उसमें ज्यादातर काम धंधे मोटे-मोटे अपने पास रखे सरकार ने, क्योंकि सरकार को लगता था कि प्राइवेट सेक्टर अगर काम करेगा तो वो प्रॉफिट के बारे में सोचेगा, गवर्नमेंट अगर काम करेगी तो वो सोशल वेलफेयर के बारे में सोचेगी, और देश अभी आजाद हुआ है तो प्रॉफिट से ज्यादा सोशल वेलफेयर के बारे में सोचने की जरूरत है। ठीक है जी, ओके रिपोर्ट है। तो रोल ऑफ पब्लिक सेक्टर ज्यादा था, ज्यादा होने का कारण क्या है? क्योंकि सरकार के पास ऑब्जेक्टिव था किस चीज का? सोशल वेलफेयर का। प्राइवेट सेक्टर इस बारे में नहीं सोच पाता। दूसरा, प्राइवेट सेक्टर के पास पैसों की भी कमी थी, शॉर्टेज ऑफ कैपिटल। देश आजाद ही तो हुआ है, कहां से पैसा आएगा प्राइवेट सेक्टर के पास? सरकार बांट थोड़ी रही थी, लिमिटेड लोगों के पास था। अब उस टाइम तो बिरला के पास भी था, टाटा के पास भी था, तो इन्होंने तो बहुत कुछ किया, लेकिन ज्यादातर लोगों के पास नहीं था। ठीक है, ओके रिपोर्ट है। और फिर lack of incentive for private sector, private sector के लोगों के पास कोई खास लेवल का इंसेंटिव भी नहीं था कि तुम ये काम स्टार्ट कर लो, तुम वो काम स्टार्ट कर लो, कोई खास इंसेंटिव नहीं था। तो ये तीन रीजन है कि सरकार ने ही क्यों जानबूझकर कूदी देश की इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट में। और मुद्दे की बात आती है, जब हमारा देश आजाद हुआ तो हमने कौन सा इकोनॉमिक सिस्टम यूज किया था? हमने भैया अपना देश आजाद हुआ था तो मिक्स्ड इकोनॉमिक सिस्टम यूज किया था, यानी ऐसी इकोनॉमी जहां पर गवर्नमेंट और मार्केट दोनों मिलकर काम करेंगी। India adopted Mixed economic system after independence. इस फैक्ट को याद रखना, एक नंबर का एमसीक्यू आ जाता है, आ जाता है पेपर के अंदर। यहां पर हमारी इंडस्ट्रियल पॉलिसी का समापन हुआ। अब जो हम टॉपिक पढ़ेंगे that is your foreign trade policy. Foreign trade policy मतलब दोस्तों एक्सपोर्ट इंपोर्ट से रिलेटेड बातें पढ़ने वाले हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे पहले आप मेरे कुछ क्वेश्चंस का जवाब दे दोगे तो मेरे को प्यार आ जाएगा बहुत ज्यादा कैडे लेवल का आपके ऊपर, तो वो कैडे लेवल का प्यार ही कर लेते हैं पहले, आप मुझसे कर लो प्यार। Question, in which year industrial policy resolution was adopted? IPR कौन से ईयर में लिया गया था? तो आप मुझे बताएंगे। चार ऑप्शन है आपके पास, 1956, 1950, 1965, 1973। जल्दी से बताएंगे, 30 सेकंड का तुम्हें टाइम दे रहा हूं, जल्दी खट खटा खट खट बताना चालू कर दो, मीटर खींच दो। हाँ। <laughs> हम्म, विशाल राजपूत जी पूछ रहे हैं सर बेसिकली इंडस्ट्री का मतलब होता क्या है? देखो जी, एक मार्केट को इंडस्ट्री बोलते हैं, या फिर आप बोल दो एक फैक्ट्रीज का जो ग्रुप है उसको इंडस्ट्री बोलते हैं। हमारे देश में सबसे पहले इंडस्ट्रियल पॉलिसी 1948 में बनाई गई थी, ठीक है, लेकिन यहां पर 1948 ऑप्शन ही नहीं है, तो इसलिए हम अपना आंसर जो रखेंगे 1956 ही रखेंगे, क्योंकि यही वाला ऑप्शन है हमारे पास। दिस वन इज राइट, यही वाली पॉलिसी, इसके थ्रू इंडस्ट्रीज को तीन पार्ट में कैटेगराइज किया हुआ था। देख लो 90 से ज्यादा प्रतिशत बच्चे सेटिस्फाइड हैं, सबसे जल्दी आंसर दिया है। तो हर्षिका, रिया, अमतुल्ला, अंशिका और Somil Garg are the toppers of this answer. अगले पे झटाक करके पटाक करके आएंगे। Name the committee formed for the village and small scale industries in 1955। 1955 में स्मॉल स्केल और विलेज इंडस्ट्री के लिए कौन सी कमेटी बनाई गई थी, उसका नाम बता दो। Narasimha Rao committee, Karve committee, Bessel committee, Rangarajan committee. Rangabali, Dangabali, Chennai, Chennai express तो देखी होगी, वो रंगाबली दंगाबली नहीं है, ये थे। हाँ ओके ओके ठीक है अंकित यादव, समझ गया मैं। आजकल मैं कल, कल आपका काम हो जाएगा। बहुत बढ़िया। ढिल्लो ढिल्लो गलत कर दिया। ओके मदन लाल जी, साक्षी गुप्ता, साइना, अमृता, पायल, आ, शिवकन्या भालके जी, अच्छा ठीक है, लेट आ रहा है, मैं समझ गया उस चीज़ को, ठीक करते हैं जल्दी उसको, ठीक है। बहुत ही बढ़िया, जबरदस्त दोस्तों। कार्वे कमेटी थी, बहुत देर से बता रहा हूं, this one is the right answer, इसके साथ ही जाएंगे और आपका टाइम समाप्त होता है अब। Oh, percentage of giving answer is increasing minute by minute.
ठीक है, चलो जी, तो देखते हैं नंबर वन पे हर्षिता, फिर देव, फिर सचिन, फिर सोमिल, फिर Khushi. These are the toppers of this answer. चलो जी उस्ताद, आ आ आ आ आ एक और क्वेश्चन पूछ लेता हूं। Industries are classified into dash categories in the industrial policy resolution. IPR 1956 में इंडस्ट्री को कितने पार्ट में क्लासिफाई किया? दो, तीन, चार, पांच। एक, दो, तीन, चार। टा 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 टाना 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 टाना। जल्दी से बता दो, सुपर फास्ट तीस सेकंड का टाइम है भैया, ज्यादा टाइम देता नहीं मैं। मैं कसम उड़ान जल लेगी। चलो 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 चलो। 1956 में इंडस्ट्रीज को कितनी कैटेगरी में डिवाइड किया गया, ये आप बता दो मुझे। टाइम खत्म होने वाला भैया। तीन कैटेगरी में डिवाइड किया था, वन टू थ्री। वन में थे सत्रह, टू में थे बारह, जो बचा फिर तीन में, तो two is the right answer. Two के साथ जाएंगे, टू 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 टू, बहुत बढ़िया कर दिया। देव, सचिन, कुमार, तन्मय, यशपाल और Rahi are the toppers of this answer. अब चलते हैं इस चैप्टर में हम करने वाले हैं अपना सपना फॉरेन ट्रेड पॉलिसी। देखो जी, यहां पर पढ़ोगे आप हमारे प्यारे देश भारत की फॉरेन ट्रेड पॉलिसी। यार ट्रेड का मतलब क्या होता है? ट्रेड का मतलब होता है खरीदना और बेचना। फॉरेन ट्रेड क्या होता है? फॉरेन ट्रेड का मतलब फॉरेन कंट्री से खरीदना और फॉरेन कंट्री को सामान बेचना। जब हम फॉरेन कंट्री को सामान बेचते हैं तो बेचने को बोलते हैं एक्सपोर्ट। जब हम फॉरेन कंट्री से सामान खरीदते हैं तो खरीदने को बोलते हैं इंपोर्ट। तो दोस्तों जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट से रिलेटेड पॉलिसी थी ना, इसी पॉलिसी को बोलते हैं फॉरेन ट्रेड पॉलिसी। आजादी के बाद आपको बताऊं तो लगभग सेवन फाइव ईयर प्लान्स तक, सेवन फाइव ईयर प्लान्स तक हमने फॉरेन ट्रेड पॉलिसी को सेम लेवल पे रखा। और लेवल क्या था वो सुन लो मेरी बात। हम सोचते थे उस टाइम कि यार जितना हो सके उतना फॉरेन कंट्री के ऊपर से अपनी डिपेंडेंसी को खत्म कर दो। यानी हम माल मंगा रहे हैं अमेरिका से, इंग्लैंड से, विदेशों से माल मंगा रहे हैं, जितना हो सकता है इस डिपेंडेंसी को किल करो, खत्म करो। कैसे? जो चीज हम फॉरेन कंट्री से मंगा रहे हैं उसके जैसा या उसकी कॉपी अपने देश में बनानी शुरू करो, ताकि अनिका उनके काम धंधा मतलब उन यार उनके ऊपर से हमारी डिपेंडेंसी खत्म हो जाए। ठीक है। और दीपांशु जी, ये टी आर जैन वाली बुक में चैप्टर नंबर थ्री है। ठीक है जी। तो यार इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं हम आ आ आ आ देखो जी, हम जो आइटम विदेशी कंट्री से इंपोर्ट कर रहे हैं उसकी कॉपी यानी उसका सब्स्टिट्यूट, सब्स्टिट्यूट का मतलब उसके जैसा होता है ना, उसका सब्स्टिट्यूट अपने देश में बनाना शुरू कर दे, तो ऐसी पॉलिसी को बोलते हैं इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन पॉलिसी। ये पॉलिसी इंडिया ने भी अपनाई थी और पाकिस्तान ने भी अपनाई थी, दोनों देशों ने इसको यूज किया, समझ गए। तो यार हमने क्या सोचा कि हमारा देश तरक्की करे तो हम विदेशों से सामान क्यों मंगाएं। मान ले यार हम चाइना से सामान मंगा रहे हैं, चाइना के ऊपर डिपेंडेंट हो गए हम, चाइना ने एक दिन बोल दिया हम तुम्हें सामान नहीं बेच रहे, फिर देश का क्या हाल होगा, देश में सामान ही नहीं होगा, है ना। इसलिए हमने इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन पॉलिसी यूज की। इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन पॉलिसी का मतलब होता है फॉरेन प्रोडक्ट जो देश में इंपोर्ट होता है उसको रिप्लेस करो डोमेस्टिक प्रोडक्शन से, डोमेस्टिकली उस चीज को बनाना शुरू करो। और क्या किया हमने यार, और हमने फॉरेन ट्रेड पॉलिसी यानी एक्सपोर्ट इंपोर्ट पॉलिसी से रिलेटेड एक काम और सोचा कि जो जो माल बाहर से आ रहा है उस पर टैक्स लगाओ, उस पर टैक्स लगाओ। तो इंपोर्ट के ऊपर जो टैक्स लगाया जाता है उसको बोलते हैं टैरिफ। टैरिफ के बारे में पूछे कोई तो क्या होता है, टैरिफ का मतलब होता है टैक्स ऑन इंपोर्ट्स। इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि जो हम जैसे लोग विदेशों से सामान मंगा लेते हैं अब वो हमें महंगा लगेगा क्योंकि सरकार ने टैक्स लगा दिया, तो हम सोचेंगे कि विदेशों से सामान कम मंगाओ, क्वांटिटी कम कर दो, ठीक है। तो ये भी एक तरीका था विदेशों से आने वाले सामान को रोकने का। हम चाहते थे किसी भी तरीके से विदेशों के ऊपर से हमारी डिपेंडेंसी कम हो, तो पहला हमने काम क्या किया, उनकी कॉपी अपने देश में बनानी शुरू कर दी। फिर भी जो बंदा नहीं मांग रहा था, ओरिजिनल मंगा रहा था मान लो विदेशों से, तो हमने उसके ऊपर टैक्स ज्यादा लगा दिया ताकि अब उसको बहुत महंगा पड़े और कम से कम वो मंगवाए। फिर भी नहीं मान रहा तो हमने बोला भाई अब करेंगे तेरे ऊपर लिमिट सेट। लिमिट को बोलते हैं कोटा। अपने देश ने लिमिट सेट करनी स्टार्ट कर दी। लिमिट है जी अब, यानी हर चीज पे लिमिट लगा दी थी। मान लो मैं फॉरेन कंट्री से आलू मंगा रहा हूं तो गवर्नमेंट ने बोल दिया एक बंदा 10 किलो आलू मंगा सकता है बस, दैट्स इट. ये एग्जाम्पल है, ऐसा बोला नहीं था, तो ठीक है। तो हमने ये तीन एफर्ट्स लिए, और ये एफर्ट्स किस लिए थे दोस्तों, ये हमारे देश के अंदर के मामले को इंप्रूव करने के लिए थे। तो इन सबको हम बोलते हैं ये हमारे देश की इनवर्ड लुकिंग पॉलिसी थी। इनवर्ड लुकिंग मतलब देखो ना, एक होता है इनवर्ड मतलब अपने अंदर झांकना, तो देश अपने अंदर झांक रहा था और ये तीन काम कर रहा था एक्सपोर्ट इंपोर्ट से रिलेटेड। तो कोई बोले फॉरेन ट्रेड पॉलिसी कैसी थी उस टाइम, तो फॉरेन ट्रेड पॉलिसी की तीन खास बातें थी। नंबर वन पे इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन हमने यूज किया, फिर टैरिफ लगाया जो विदेशों से सामान आ रहा था, और फिर हो सका तो उन पे लिमिट यानी कोटा भी इंपोज कर दिया। इंपोज करने को बोलते हैं लगाना, ठीक है जी। कोई पूछ ले भैया इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन पॉलिसी क्या होती है, तो इसकी डेफिनेशन सुन लो जी, हरे रंग से अंडरलाइन करूंगा। Import substitution policy refers to the replacement of imports by domestic production. बहुत आसान भाषा में है, इंपोर्ट को रिप्लेस किया डोमेस्टिक प्रोडक्शन से, ठीक है जी। It is also called inward looking policy, इसको इनवर्ड लुकिंग पॉलिसी भी बोलते हैं, मतलब अपने देश के अंदर ही देख रहे हो। क्या ऑब्जेक्टिव था, तुम अपने देश में इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन करके क्या करना चाहते थे भैया? एक तो विदेशों के ऊपर से हमारी डिपेंडेंसी कम हो जाए, है ना, ये चाहते थे। और क्या चाहते थे? देखो एक इंपॉर्टेंट बात बताता हूं, जब तुम फॉरेन कंट्री से सामान खरीदते हो ना, जैसे कि मान लो किसी ने अमेरिका से एप्पल का फोन मंगा लिया, मंगा लिया भाई एक लाख रुपए का, तो उस बंदे को लगता है कि उसने एक लाख रुपया दिया है। एक्चुअली वो एक लाख रुपया उसके अकाउंट में से निकल गया, लेकिन हमारे देश ने वहां पर डॉलर में पेमेंट की है। तो जब भी हम फॉरेन कंट्री से सामान खरीदते हैं तो हमारे देश में से फॉरेन करेंसी कम हो जाती है। फॉरेन करेंसी को इंपॉर्टेंट चीजों के लिए यूज करना चाहिए, ऐसा माना जाता है, समझ रहे हो? तो आप मेरी बात समझोगे तो दिमाग आपका चलेगा। दिमाग में क्या बात करनी है कि भैया पहले नंबर पे ऑब्जेक्टिव था the risk of falling foreign exchange reserve of India, ये कम हो जाए। हम चाहते थे कि जो इंडिया के पास फॉरेन करेंसी का स्टॉक रखा हुआ है आरबीआई के पास, वो उसका कम होने का रिस्क खत्म हो, उसको बचाना चाहते थे हम, पहला ऑब्जेक्टिव ये था, ठीक है। दूसरा, Indian goods were unable to compete with foreign goods. India की गुड्स उस टाइम फॉरेन गुड्स से कंपटीशन नहीं कर पा रही थी, तो वो चक्कर था, तो इसलिए हमने इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन पॉलिसी यूज कर ली। फिर दोबारा सुनो, हमने इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन पॉलिसी क्यों यूज की? क्योंकि इंडिया का सामान विदेशों से कंपटीशन नहीं कर पा रहा था, पहला रीजन। दूसरा, ताकि हमारा फॉरेन एक्सचेंज ज्यादा खर्च ना हो जाए, ठीक है, उसका कम होने का रिस्क सेट हो जाए। तो ये था। और आगे क्या आ सकता है भैया? टैरिफ की डेफिनेशन आ सकती है। टैरिफ का मतलब क्या है? It refers to the taxes imposed on imported goods. विदेशों से आने वाले सामान पे जो टैक्स लगेगा वो टैरिफ है। Quota refers to the fixing the maximum limit on import. Import तुम कितनी क्वांटिटी तक मंगा सकते हो, लिमिट क्या है, उसको बोलते हैं कोटा, ठीक है जी। बस जी हो गया, आज का काम हो गया। अब मेरे कुछ क्वेश्चन के जवाब दे दो। पेपर में क्वेश्चन आ जाता है, ये ग्यारहवां क्वेश्चन है, वैसे तो और पूछूंगा। List any three major imports of India. India आज भी किन चीजों को मेजरली इंपोर्ट करता है? पेट्रोलियम को करता है, इंजीनियरिंग गुड्स, लैपटॉप वगैरह, मोबाइल फोन, हाईटेक आइटम्स जो होते हैं, और केमिकल फर्टिलाइजर मतलब खाद वगैरह को इंपोर्ट करता है। आप बता दो कि मेजर एक्सपोर्ट्स कौन से इंडिया के, एक्सपोर्ट किसको करता है इंडिया? तो इंडिया चाय एक्सपोर्ट करता है, कॉफी एक्सपोर्ट करता है और जूट, जूट भी इंडिया एक्सपोर्ट करता है। ये बहुत बेसिक लेवल की जीके है जो आपको पता होनी चाहिए। खैर हम आते हैं अपने क्वेश्चन पे जो मैं आपसे पूछना चाहता था। पिछली क्लास से क्वेश्चन है, फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन किसको बोलते हैं? M S Swaminathan, M S Muthuswamy, Norman E Borlaug या आयरन मैन? आयरन मैन पता है ना, कैप्टन अमेरिका का दोस्त। बताओ जरा किसको बोलते हैं फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन, बता दो। हर्षित दुबे, निखिल राय, सुकून, ओहो, धृति राठौड़, चलो जी जय महाकाल भाई, अनीता, विशाल, यहां दिलखुशा फंसोगे, विकास यादव, यहां बच्चे फंसेंगे मैं बता रहा हूं। शिवन्या, कपिल, रिसु, यश, बच्चे फंसेंगे यहां। ये स्ट्रेटेजिक क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन ही इस हिसाब से रचा गया है कि बच्चे गलत आंसर दें। रिंकी सिंह, छवि कोहली, विराट कोहली की कजन सिस्टर, ठीक है करण। चलो जी देखो जी आपको बताता हूं, टाइम खत्म हो गया। फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन बोलते हैं, हाँ, हरे रंग से बताऊंगा, नॉर्मन ई बरलॉग को। M S Swaminathan father of green revolution है, लेकिन इन इंडिया है ये, ये सिर्फ इंडिया के लिए है, पूरे वर्ल्ड के लिए ये है। क्वेश्चन में कहीं इंडिया मेंशन नहीं है, इंडिया मेंशन होता तो तुम स्वामीनाथन को ठीक करते। क्वेश्चन ही देखो किस तरीके से डिजाइन किया गया था। देखा देखा, बच्चे धोखा खा गए। इस लेवल की पढ़ाई यार, यहीं तो एक एक नंबर की गड़बड़ी हो जाती है। इन इंडिया लिखा होता तो आप एम एस स्वामीनाथन को ठीक करते भैया। चलो जी कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन यार, 2017 के ऑनवर्ड्स यानी 2017 के बाद की अगर बात करें तो इंडिया ने कौन सा पीरियड अडॉप्ट कर लिया? जैसे 1951 के बाद की बात करें तो इंडिया ने फाइव ईयर प्लानिंग अडॉप्ट की थी और फाइव ईयर प्लानिंग 2017 में खत्म हो गई है ना। फिर 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग बनता है। आ, तो नीति आयोग, अच्छा पीछे क्वेश्चन में क्या बोल रही है, इंडिया मेंशन, ओहो क्वेश्चन में इंडिया मेंशन है भाई, ये यहाँ वहां पर वो चला गया था। क्वेश्चन में इंडिया मेंशन है तो यहां पर आंसर एम एस स्वामीनाथन ही होगा। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, that India was not seen, okay okay okay, आगे बढ़ते हैं। तो 2017 के बाद कौन सा प्लानिंग पीरियड चल रहा था? 5, 10, 15, 20। आपको बताना है 30 सेकंड्स का आंसर। चलो 30 सेकंड का टाइम ही क्या दूं आपको बताता हूं यार। 2017 के बाद नीति आयोग ने प्लान बनाया तो जो 2032 में खत्म होगा, तो 15 साल का प्लान बना दिया सीधा, तो इसको पर्सपेक्टिव प्लान बोलते हैं 15 ईयर के लिए। तो थर्ड वाला इज द राइट आंसर.
ओके रिपोर्ट है, चलो जी आगे बढ़ते हैं। Dash refers to the taxes levied on imported goods. Import कराने वाली गुड्स के ऊपर जो टैक्स लगता है उसको क्या बोलते हैं? कोटा, टैरिफ, लगान, तीन गुना लगान। ठीक है, जल्दी से बताएंगे, थर्टी सेकंड से आपके पास आंसर देने के लिए, सुपर फास्ट तरीके से। जल्दी भैया जल्दी, नहीं तो लगेगी हल्दी। चलो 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 यार, इंपोर्टेड गुड्स पे जो टैक्स लगता है उसको टैरिफ बोलते हैं, डरने वाली बात ही नहीं है। तो यहां पर सेकंड वाला इज द राइट आंसर है। पोल को स्टॉप करूंगा आगे बढ़ने के लिए। तो देखते हैं, ज्यादातर बच्चों ने सही आंसर दिया। देव, यशपाल, हर्षिका, सचिन, शिवांग, वेरी गुड भाई, वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, जबरदस्त, उम्दा खेल रहे हो। तो अब मैं आपसे कुछ क्वेश्चन आंसर पूछ लेता हूं इस चैप्टर के, चटपटे और अटपटे क्वेश्चन है जिसको देखकर आपको मजा भी आने वाला है। तो पहला क्वेश्चन पेपर में आ गया, मिरेकल सीड्स किसको बोलते हैं? मिरेकल का मतलब होता है जादुई। जादुई बीज क्या होते हैं भाई? देखो, जो ग्रीन रेवोल्यूशन के अंदर हमारे देश में एच why we seeds लाए गए थे उनको जादुई बीज बोलते हैं, क्योंकि उनसे प्रोडक्शन अल्टीमेट लेवल पे इंक्रीज हो गया था। तो miracle seeds are the high yielding variety seeds which combined with assured water supply, fertilizer, insecticide would result in high production level. कहते हैं कि हाई यील्ड वैरायटी सीड्स को अगर कंबाइन किया जाएगा पानी की सप्लाई, फर्टिलाइजर, इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड के साथ, तो वो हाई प्रोडक्शन लेवल कर देंगे, प्रोडक्शन बढ़ा देंगे, तो इसलिए इनको जादुई बीज कहा जाता है। अगला, मार्केटेबल सरप्लस क्या है? बहुत आसान बात, अगर एक किसान 10 किलो गेहूं खाता है और वो प्रोडक्शन कर रहा है 12 किलो गेहूं का, तो वो 2 किलो मार्केट में बेच सकता है, एक्स्ट्रा प्रोडक्शन कर रहा है ना, बस फिर जो एक्स्ट्रा प्रोडक्शन है वो मार्केट में बेचा जाता है, उसको मार्केटेबल सरप्लस बोलते हैं। हाँ जी आशीष कुमार जी, इरिगेशन को वाटर सप्लाई बोल सकते हैं, ठीक है। तो it is that part of agricultural produce, agricultural production का वो पार्ट है which is sold in the market by the farmer, जो मार्केट में सोल्ड हो जाएगा फार्मर के द्वारा। बहुत आसान है डेफिनेशन। हाँ संकल्प उपाध्याय, इनफ है भाई ये नोट्स, ठीक है जी, ओके रिपोर्ट है। अगला क्वेश्चन भैया, explain the need and type of land reform. Land reform की जरूरत क्यों पड़ी देश को और टाइप कौन से थे लैंड रिफॉर्म के? भाई मुद्दे की बात, लैंड रिफॉर्म की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि एग्रीकल्चर में चल रही थी बहुत बड़ी भसूड़ी, जमींदारी सिस्टम चल रहा था, टेक्नोलॉजी का लो लेवल था और प्रॉपर इनपुट्स की बहुत कमी थी, टेक्नोलॉजी की बहुत कमी थी।
है ना। बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी जो मैंने पढ़ाई आपको। और जो लैंड रिफॉर्म्स थे उसको अलग-अलग कैटेगरी में क्लासिफाई किया हुआ है, जैसे कि regulation of rent, land ceiling, consolidation of land holdings और कोऑपरेटिव फार्मिंग। ये तो बेसिक बेसिक लिखे हैं, और भी थे। लैंड रिफॉर्म के अंदर अगर बात करूं तो ग्रीन रेवोल्यूशन भी लैंड रिफॉर्म का ही पार्ट है, ठीक है। हाँ, स्टैग्नेंट था एग्रीकल्चर सेक्टर, वो रीजन था मेन, है ना। तो आपको ध्यान रखना, ये चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट है, ये एक्सप्लेन करनी होगी जब पेपर में क्वेश्चन आएगा तो। अगला question, explain growth with equity. देश की ग्रोथ इक्विटी के साथ हो, ये पेपर में क्वेश्चन आ रखा है और बच्चे होते हैं परेशान। देखो जी, ग्रोथ तो जरूरी है देश की, लेकिन ग्रोथ इक्विटी के साथ हो तो उसका मजा ही अलग है। कैसे यार, ग्रोथ विद इक्विटी का मतलब है कि ग्रोथ का बेनिफिट सबके पास पहुंच रहा है, और ग्रोथ विदाउट इक्विटी हो तो उसका मतलब है कि ग्रोथ हो रही है तो कुछ ही लोगों को उसका फायदा हो रहा है, यानी ग्रोथ सिर्फ कुछ मोटे-मोटे अमीर लोगों की वजह से हो रही है, वो ग्रोथ विदाउट इक्विटी है। और ग्रोथ अगर सभी लोगों में शेयर हो रही है तो वो ग्रोथ विद इक्विटी है। लिखा क्या है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव भी था, लिखा है one of the important objective of planning is to set stable growth with equity. Main planning का ऑब्जेक्टिव भी था कि देश में स्टेबल ग्रोथ रहे बराबर के साथ साथ। ग्रोथ का मतलब क्या होता है? Growth refers to increase in the level of national income. Growth का मतलब नेशनल इनकम का बढ़ना, या फिर ग्रोथ को आप बोल सकते हो ग्रोथ का मतलब जीडीपी का बढ़ना भी होता है, कुछ भी मान लो। और इक्विटी का मतलब क्या होता है? Equity refers to equitable distribution of national income. वो नेशनल इनकम हो या जीडीपी, उसका इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन इक्विटी कहलाता है। तो फिर इसको एक्सप्लेन करो ना, इसके लिए सुनो क्या लिखा है। लिखा है फॉर एवरी कंट्री या for every nation it is very important to have growth along with equity. सब देशों के लिए ग्रोथ इक्विटी के साथ होना जरूरी है। If there is only growth without equity, अगर सिर्फ ग्रोथ हो रही है, तरक्की हो रही है, जीडीपी बढ़ रहा है, नेशनल इनकम बढ़ रही है, लेकिन इक्विटी नहीं है, देन इट मींस, इसका मतलब यह है कि everyone is not enjoying the benefit of growth. इसका मतलब यह कि हर एक बंदा ग्रोथ का बेनिफिट देश के अंदर एंजॉय नहीं कर रहा, ठीक है। इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब यहां पर हुआ कि नेशनल इनकम इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूटेड है कि उसका बेनिफिट सब लोगों को लगभग बराबर हो रहा है, ठीक है जी, ठीक है। और आगे बाकी आगे का आपके पढ़ने के लिए मैंने छोड़ रखा है जानबूझ के, क्योंकि आपके पास ये टीचर्स नोट्स pw की मोबाइल ऐप में अवेलेबल होंगे, थोड़ा सा काम तुम्हारे लिए भी, ठीक है। डाउट सेक्शन चालू है सचिन जी, कर देते हैं एक क्वेश्चन और। ग्रीन रेवोल्यूशन के दूसरे दूसरे नाम बताओ, तो इसको नेशनल एग्रीकल्चरल स्ट्रेटेजी भी बोलते हैं और सीड वाटर फर्टिलाइजर टेक्नोलॉजी भी बोलते हैं, ठीक है। तो भैया एक बच्चा बोल रहा है डाउट सेक्शन देख लो जी। डाउट जब बच्चे की लाइव क्लास में बच्चे जो डाउट पूछते हैं वो यहाँ चलते हैं, ठीक है जी। अच्छा, अरे बाबू बोल रहा है कि ऑफ है भैया, ये कैसे ऑफ होता है? चैट डिसेबल हो सकती है, डाउट सेक्शन ऑफ नहीं हो सकता।
अच्छा इसको मैं सॉर्ट कर दूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, समझ गया। हाँ जी ऋषभ नागरा जी, अगला क्वेश्चन आपके सामने पेश करेंगे फिर उस्ताद। ये लिखा है why was public sector given a leading role in the industrial development during the planning period. ये एनसीईआरटी का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पब्लिक सेक्टर यानी सरकारी सेक्टर को देश को डेवलप करने का लीडिंग रोल क्यों दिया गया। लीडिंग रोल इसलिए दिया गया, प्राइवेट सेक्टर के पास पैसा नहीं था, इंसेंटिव नहीं था और वो सोशल वेलफेयर के बारे में नहीं सोचता था। तो सरकार सोशल वेलफेयर के बारे में भी सोचती थी, सरकार के पास पैसा भी बहुत था, प्राइवेट सेक्टर के पास शॉर्टेज थी और प्राइवेट सेक्टर के पास कोई इंसेंटिव भी नहीं था कि हाँ भाई तरक्की इसको ही करनी चाहिए कि यही देश के ठेकेदार है। प्रिंस सैनी, अरे कहाँ इग्नोर कर रहे हैं भैया, तुम्हारा मैसेज आया तो हम पढ़ रहे हैं। अच्छा अच्छा अच्छा, अब नहीं आ रहा होगा आ, प्रेम, वो ठीक हो गया। अगला, आर्किटेक्ट ऑफ इंडियन प्लानिंग किसको बोलते हैं? बच्चे बच्चे को पता है, पीसी महालानोबिस को बोलते हैं। प्रोफेसर थे ये, प्रशांत चंद्र महालानोबिस को बोलते हैं आर्किटेक्ट ऑफ इंडियन प्लानिंग। अगला भाई, भारत के अंदर इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट आईएसआई कलकत्ता में किसने खोला? ये भी पीसी महालानोबिस ने खोला। ये सेकंड फाइव ईयर प्लानिंग कमीशन जो थी, मतलब सेकंड फाइव ईयर प्लान जो था, उसके अंदर हमारे देश में वाइस चेयरमैन थे प्लानिंग कमीशन के। ठीक है, आगे बारहवां फाइव ईयर प्लान की ड्यूरेशन क्या थी भाई? जो लास्ट फाइव ईयर प्लान था, बारहवां था, वो एक अप्रैल 2012 से 31 मार्च 2017 तक चला। इंपॉर्टेंट बात, हमारे देश में लाइसेंस बढ़ने कब से स्टार्ट हुए सरकार के द्वारा? तो भैया industrial regulation and licensing act आया था, industrial regulation and licensing act, act आया था, उसमें लाइसेंस बांटने स्टार्ट हुए 1952 में। दिस इज इंपॉर्टेंट, एक नंबर का आ जाता है। ठीक है जी, ये मैंने एक्सपोर्ट इंपोर्ट आपको बता दिए थे, मेजर कौन कौन से थे देश में। तो और एक ऊपर से चलो जी, what was the idea behind abolition of intermediaries. जैसे ही देश आजाद हुआ ब्रोकर को एलिमिनेट कर दिया, जमींदारी सिस्टम खत्म, तीन सपाटा सिस्टम खत्म कर दिया। क्यों? उनको खत्म करने के बाद क्या था कि जो एक्चुअल सॉइल के टेलर्स थे, यानी कल्टीवेटर्स मान लो, ये कल्टीवेटर्स थे, ये और सरकार, इनके बीच में डायरेक्ट लिंक स्टैब्लिश हो गया। पहले सरकार अंग्रेजों की थी, सरकार के नीचे आता था जमींदार, जमींदार के नीचे कल्टीवेटर्स। अब क्या हुआ, जमींदार बीच में से हट गए, तो सरकार अब देश की है और फार्मर्स एक दूसरे से लिंक हो गए। सरकार को कोई बेनिफिट देना होता है सीधा फार्मर तक पहुंच जाता है। ठीक है, तो डायरेक्ट लिंक बनाने के लिए बिचौलियों को हटाना जरूरी था। दोस्तों आपको मुद्दे की बात बताता हूं कि आज की क्लास के अंदर मैंने आपको एक्चुअली कराया क्या है। आज की क्लास में मैंने आपको इंडिया में फॉरेन ट्रेड पॉलिसी कराई है।
एक्सपोर्ट इंपोर्ट से रिलेटेड, जिसमें इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन पॉलिसी थी, और मैंने आपको बताया हमारे देश में इंडस्ट्रियल पॉलिसी, जिसमें 1956 की इंडस्ट्रियल पॉलिसी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये हमने आज की क्लास में पढ़ा है मोटे मोटे लेवल पे टॉपिक, और आपसे कुछ एमसीक्यू पूछने का मैं इच्छुक हूं, तो एक मेरे क्वेश्चन का जवाब दे दो। The first industrial policy of independent India कौन से ईयर में बनाई गई थी? 48, 50, 54, 56, बताओ। आजाद भारत की पहली इंडस्ट्रियल पॉलिसी कौन से ईयर में बनाई गई थी? यहां पर बच्चे थोड़ा कंफ्यूज हो सकते हैं। हाँ पायल वो नहीं हो रहा, वो मैं देख लूंगा, आस्क डाउट वाला नहीं हो रहा सचिन, ठीक है मैं देखता हूं उसको। अनिका बहुत बढ़िया, विशाल राजपूत बहुत बढ़िया, अर्चित दुबे जी गलत तो, पिकाचू बहुत बढ़िया, स्नेहा सिंह, नूर, रिसु राज सूरी गलत बोल रहे हो यार। नहीं देखो जी, इन दोनों में तो पॉलिसी नहीं बनी इंडस्ट्रियल, तो 48 और 56 दोनों में से एक सही होगा। Very good Hardesh, very good Rinki, Saina, Dhillon, Karan Babu गलत, साक्षी गुप्ता गलत, सीमा, भरत, पायल, राम सिंह चौहान, वाह जी वाह, मनोज कुमार, अनुष्का गायकवाड़, नितिन यादव, हर्षु, बहुत बढ़िया भाई। देखो पहली इंडस्ट्रियल पॉलिसी 1948 में बनी थी, दूसरे नंबर की 1956 में बनी थी, तो यहां पहले पूछा है, पहले फर्स्ट, इसलिए 1948 ठीक है। This is the right answer. तो सबसे हर्ष तो सबसे हर्षिका, देव, आयुषी, शिवांग और यशपाल आर द टॉपर्स. आज की क्लास में देख लेते हैं, लेकिन ये रिजल्ट एग्जैक्ट ठीक नहीं होगा क्योंकि एक क्वेश्चन के अंदर गड़बड़ी हो गई थी। देव, सोमिल, हर्षिका, मिताली, अमित, अनुज, यशपाल, कुमार, शिवांग और Kamya Srivastava are the toppers of this answer. सही है रिजल्ट क्योंकि सबका एक वो क्वेश्चन ही गड़बड़ी हुआ। ठीक है, ठीक है, सूटेबल आंसर। दोस्तों क्या है ना कि जिस लेवल पे आपकी और मेरी बॉन्डिंग बनी हुई है, वो प्यार है ना, बस पूछो मत, उस प्यार का लेवल ही अलग है। और जो प्यार आप बरसा रहे हो love kaushik पे, अपने भाई पे, अपने दोस्त पे, एजुकेटर ऑफ इकोनॉमिक्स पे, उस प्यार का लेवल ही अलग है, समझ लो। अभी फोकस उस तरीके से करो जिस तरीके से पढ़ा रहा हूं, मेरी पढ़ाई के साथ साथ चालू रखो मीटर, आपको पता लग जाएगा। बस एक क्वेश्चन का मुझे जवाब दे दो जाते जाते कि नेक्स्ट क्लास आपकी आज, आज डे कौन सा है? आज है, आज वेडनेसडे है, अगली क्लास आपकी फ्राइडे को है।
ठीक है, कितने बजे है? ऑप्शन ए और B. Option A 5:30 क्लास है या ऑप्शन बी 6 पीएम क्लास है? बताना जरा, कितने बच्चों को पता है? ए और बी में से पूछ लूं। फ्राइडे को क्लास है 5:30 या 6 बजे, या सी वाले बोलेंगे पता नहीं कितने बजे हैं। क्लास में टाइम पे आओगे, नया चैप्टर शुरू कराऊंगा, chapter number 3 economic reform, LPG policy, धुम्मा ठा देंगे कैडे लेवल का। ऋषभ यादव, मोहित पांचाल जी गलत। अगला नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, नया नया नया। प्रिंस सैनी गलत हो गया ना, देखा बच्चों को थोड़ा गड़बड़ाहट में है। यहां पर देखो LPG policy, new economic policy बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। हाँ जशन इनफ है जब मैंने बोल दिया तो। वेरी गुड गाइस, बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया दोस्तों, आप सबने जवाब दिया। मैं बताता हूं आपको, आपकी अगली क्लास फ्राइडे को 5:30 बजे है, ठीक है, 5:30 बजे हम लाइव आएंगे, चैप्टर नंबर 3 कराएंगे। तो A is the right answer. ज्यादातर बच्चे इस बारे में जानते थे। Zaima, Rahi, Tarun, Riya, Amit are the toppers of this answer. क्या ठीक है, ओके रिपोर्ट है। प्यार में कोई कमी नहीं आनी चाहिए, प्यार तुम्हारा और हमारा अव्वल दर्जे का सुपर डुपर हिट है। लव सर के साथ उनके स्टूडेंट्स की जोड़ी हिट है, हिट है भाई, हिट है, सारे गाने हिट है, गाने हैं, सारी क्लासेस हिट है, सबके नंबर भी अच्छे आएंगे, बस उस तरीके से पढ़ लेना जिस तरीके से डायरेक्शंस प्रोवाइड की जा रही है। तो आज की क्लास में दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, धन्यवाद।